हलो दूस्तों कैसे हैं आप लोग तो दूस्तों अगर आप जो है सौधी रविया में रहते हैं तो किसी न किसी के मूँ से आपने सुना होगा कि अभी जो है सौधी में जो रोड के किनारे चाहे मजीद के साथ जो है पानी का तलाजा होता है उसको जो है बलदिया हटा रहा है तो यह बात सच है कि जूट है बहुत लोग confused है तो देखिए दोस्तो मैं आप लोगों को जरकारी के लिए बता दूँ कि यह बात बिल्कुल सही है यहां की जो नगरपाली का बलदिया है जो भी पानी का तलाजाय चाहे मजीद के साथ चाहे रोड के किनारे कहीं पर भी पानी का तलाजाय उसको हटा दिया जा रहा है दिरे दिरे जो हटाया जा रहा है इसके पीछे तोस्टो poder region पहला region जितनी भी आदमी पानी पिते हैं उनका health के लिए ध्यान में रखते हुए जो पानी का तलाजा है घटाया जा रहा है आपने ध्यान दिया होगा कि पानी का तलाजा होता है उसके अंदर फिल्टर लगा होता है तो फिल्टर बहुत जैदा कच्रा हो जाता है रमल भी उसके अंदर होता है तो अगर कोई भी खराब पानी पीता है तो उसके बोडी में अलग-अलग बीमारी भी हो सकता है और ज्यादा तर लोगों कच्रा पानी पीने से जैसे कि साब पानी नहीं पीने से पतरी होता है पिट के अंदर तो जो है लोगों को जो है सेहत का ध्यान में रखते हुए काम किया जा रहा है और दूसरा जो है रीजन ही है दोस्तो गौर्णमेंट जो है विजनस करना चाहता है अभी दोस्तो अगर पानी का तलाजा हटा दिया जाएगा रोडों को किनारे से तो जो भी वहर मुल्क से आकर सौधी में काम करते हैं जो मकान में चाहिए कहीं पिर भी काम करते हैं ओ लोग धरमस में अपना पानी लेके जाके काम करते हैं और पानी पीते हैं तो अगर वो बलदिया का सिस्टम के हिसाब से अगर पानी का तलाजा हटा दिया जाएगा तो जाहिर सी बात है दोस्तों आप लोगों को मालूम होगा कि लोग बकाले से जैसे कि दुकान से पानी लेंगे तो गौर्मेंट का हायदा होगा और बीजनस होगा तो इसके पीछे तो रीजन है आपको क्या लगता है एक तो हेल्थ का ध्याम में रखा जा रहा है एक तो बीजनस करने का तरीका अपनाया जा रहा है तो आपको क्या लग रहा है कमेंट करके जरूर बताएगा जिससे दोस्तों मेरों को भी पता चलेगा और जो भी लोग कमेंट करेंगे उन और आप लोगो को दियुजा पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कर देजेगा और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सस्क्राइब कर देजेगा तो चलिए दुस्तों करते हैं वीडियो को समात, फिर मिलेंगे आप लोगों से कुछ नई बिड़ू के साथ जाएं वंदे मात्रा